दोस्तों, अपने समय में सबसे बुद्धिमान व्यक्ति कहे जाने वाले आचार्य चाणक्य ने अपनी किताब chanakya niti में कई ऐसी बातें लिखी है जो आज के समय में बिल्कुल सटीक माने जाते हैं। chanakya niti पुस्तक में महिलाओं और पुरुषों के बारे में कई ऐसी बातें लिखी है जो आज भी उतनी ही सच है जितना कि हज़ारों साल पहले थी। चाणक्य का कहना है, अगर आप किसी से प्यार करते हो तो ये गलत बात नहीं है, लेकिन आप किसी से अंधा प्रेम करते हो तो आप मूर्ख हो। चाणक्य का मानना है कि किसी भी स्त्री के बारे में सब कुछ जाने बिना उसे विवाह नहीं करना चाहिए। अगर आप उसके खूबसूरती पर मोहित होकर शादी कर रहे हो तो आपको मौत के समान कष्ट झेलने के लिए भी तैयार होना चाहिए। चाणक्य का कहना था कि ज़रूरी नहीं है कि हर खूबसूरत औरत धोखेबाज और चालाक हो, पर ज़्यादातर खूबसूरत दिखने वाली लड़कियां दिल से उतनी खूबसूरत नहीं होती। चाणक्य ने बताया है कि शिव और विष्णु भी कभी अपनी पत्नी को समझ नहीं पाए, तो कैसे कोई आम इंसान ऐसी किसी महिला को समझ सकता है। आचार्य चाणक्य ने कहा है कि अगर आप किसी महिला को समझने की कोशिश करते हो तो आप खुद को भूलना शुरू कर देते हो। औरत एक ऐसा समुद्र है जिसकी गहराइयों गहराइयों को समझना असंभव है। औरत अगर खूबसूरत हो, समझदार हो, संस्कारी हो और प्रेम करने वाली हो तो आप धरती पर ही स्वर्ग अनुभव कर सकते हो। पर अगर औरत खूबसूरती के अलावा कोई दूसरा गुण ना रखती हो तो आपका घर परिवार यहाँ तक कि आपको भी बर्बाद कर सकती है। चाणक्य ने बताया है कि जब लड़कियां एक लड़के से बात कर रही होती है तो वह दूसरों से प्रेम कर रही होती है और तीसरे के बारे में सोच रही होती है। ऐसी लड़कियों को ऐसी लड़कियों की मानसिकता पूरी उम्र ऐसी ही रहती है और वो शादी के बाद भी अपने पति को धोखा देती है। चाणक्य ने बताया है कि प्रेम एक खूबसूरत चीज़ है, पर यह खूबसूरत तभी है जब अच्छे और सच्चे व्यक्ति के साथ किया जाए, चाहे वो लड़का हो या लड़की। आचार्य चाणक्य का कहना है, औरतों को धन और स्वर्ण का भूख होता है, जिसके लिए वह अनेक लोगों को फंसाना पसंद करती है। हालांकि आज के समय में महिलाएं अपनी सारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए खुद मेहनत करती है, पर आज के समय में भी कई ऐसी औरतें भी हैं जो पैसों के लिए किसी से भी प्यार कर लेती है। chanakya niti के अनुसार जीवन साथी चुनने से पहले बहुत सोचना चाहिए, क्योंकि शादी जन्मों का रिश्ता होता है और गलत व्यक्ति से शादी करना आपके दुखों का कारण बन सकता है। चाणक्य ने यह भी कहा है कि महिलाएं अपनी भावनाओं को छुपाने में सक्षम होती है और असल में महिलाओं में पुरुषों से दो गुना ज़्यादा भूख, चार गुना ज़्यादा सहनशीलता और आठ गुना ज़्यादा काम उत्तेजना होती है।
इसीलिए महिलाओं को कभी समझने की ज़्यादा कोशिश ना करें, वरना आपको पछताना भी पड़ सकता है।